संसार के विषय में नंबर वन, समस्त संसार को बनाने वाला एक ही मालिक अल्लाह है। वह निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। उसी की इबादत, पूजा करो और उसी का हुक्म मानो। नंबर टू, मैं अल्लाह की ओर से संसार का मार्गदर्शक नियुक्त किया गया हूं। मार्गदर्शन का कोई बदला तुमसे नहीं चाहता। मेरी बातें सुनो और मेरी आज्ञा का पालन करो। नंबर थ्री, अल्लाह ने इंसान पर अनगिनत उपकार किए हैं। धरती और आकाश की सारी शक्तियों इंसानों की सेवा में लगा दी हैं। वही धरती और आकाश का मालिक है, वही तुम्हारा पालनहार है। नंबर फोर, मैं कोई निराला और अजनबी पैगंबर नहीं हूं। मुझसे पहले संसार में मार्गदर्शन के लिए बहुत से रसूल आ चुके हैं। अपने धर्म ग्रंथों में देख लो या किसी ज्ञानी व्यक्ति से मालूम कर लो। मैं पहले के पैगंबर की शिक्षा को पुनः स्थापित करने और कपटाचारियों के बंधन से मानव को मुक्त कराने आया हूं। नंबर फाइव, अल्लाह यानी अपने सच्चे मालिक को छोड़कर अन्य की पूजा करना सबसे बड़ा पाप और अत्याचार है। नंबर सिक्स, अल्लाह की नाफरमानी करके तुम उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। फरमाबरदार बनकर रहो, इसमें तुम्हारा अपना ही भला है। नंबर सेवन, अल्लाह की याद से रूह को सुकून मिलता है, उसकी इबादत से मन का मैल दूर होता है। नंबर एट, अल्लाह की निशानियों, दिन रात, धरती, आकाश, पेड़ पौधे, जीव जंतु आदि की बनावट पर विचार करो। इससे अल्लाह पर ईमान मजबूत होगा और भटकने से बच जाओगे। नंबर नाइन, मैं इसलिए भेजा गया हूं कि नैतिकता और उत्तम आचार को अंतिम शिखर तक पहुंचा दूं। मैं लोगों की कमर पकड़ पकड़कर आग में गिरने से बचा रहा हूं, किंतु लोग हैं कि आग ही की ओर लपक रहे हैं। नंबर टेन, मैं दुनिया वालों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया हूं। तुम लोगों के लिए आसानियों पैदा करो, मुसीबतें न पैदा करो, माँ बाप की सेवा करो, उनके सामने ऊंची आवाज से न बोलो। उन्होंने तुम पर बड़ा उपकार किया है, अत तुम उनके आज्ञाकारी बनकर रहो।